Nilu's kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए बहुत ही मज़ेदार, हेल्दी ऐसी आइसक्रीम की रेसिपी लेके आई हूँ कि जो कि आपने आज तक यूट्यूब पे कहीं नहीं देखी है। तो आज हम बनाएँगे ऑरेंज chocobar आइसक्रीम। तो यहाँ पे हमने लिए हैं तीन संतरे और इसे हमने छील लिया है। अब हम इसका जूस निकालेंगे। तो यहाँ पे हमने हैंड जूसर का इस्तेमाल किया है और हम पूरा प्योर जूस निकालेंगे ताकि हमारी जो आइसक्रीम है वो बहुत ज़्यादा हेल्दी बने और हम इसे दिन में दो से तीन बार भी खाएँ तो हमारे लिए बहुत ही अच्छी रहे। तो चलिए हम इसका जूस निकाल लेते हैं। हमने इसमें बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। तो देखिए ऑरेंज जूस रेडी हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे शुगर हमारे इच्छा अनुसार, हमारे स्वाद अनुसार। आप इसमें शुगर की जगह हनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर ऑरेंज मीठे हो तो आप शुगर भी मत डालिए, लेकिन यहाँ पे हमारे जो ऑरेंज है वो थोड़े खट्टे हैं। और इसमें हम डालेंगे लगभग वन पिंच सॉल्ट ताकि जो हमारी आइसक्रीम है वो बहुत ज़्यादा टेस्टी बने। अब देखिए हमने यहाँ पे मेल्टेड चॉकलेट ले ली है। इसे डार्क चॉकलेट को हमने डबल बॉयलर पे रखकर मेल्ट कर लिया है। बहुत ज़्यादा हमें ध्यान से मेल्ट करना है ताकि हमारी चॉकलेट जले नहीं। यहाँ पे हमने अब कुल्फ़ी का मोल्ड ले लिया है और इसके अंदर हम डालेंगे दो टीस्पून के करीब मेल्टेड चॉकलेट और इसे हम अच्छी तरीके से सब जगह घुमाकर कोट करेंगे। आपको इस एक बात का ध्यान रखना है कि आपकी जो चॉकलेट है वो ज़्यादा पतली नहीं रहनी चाहिए। जो हम कवर कर रहे हैं वो बिल्कुल दो से तीन चम्मच डाल के ही आप कवर करें। तो देखिए हमारे मोल्ड कवर होकर ठंडे हो चुके हैं। हमने इसे फ्रीज में लगभग दो से तीन मिनट रखा था तो ये अच्छे तरीके से सेट हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे हमारा ऑरेंज जूस और इसी तरीके से हम बाकी के सारे मोल्ड को भर लेंगे। अब हमने इसके ऊपर फॉइल पेपर से इसे कवर किया है ताकि हम इसके ऊपर स्टिक फंसा सकें। तो फॉइल पेपर के ऊपर अब नाइफ की सहायता से हम एक मार्क करेंगे और आइसक्रीम स्टिक को हम इसके अंदर डाल देंगे। देखिए इस तरीके से बहुत ही आसानी से जो आइसक्रीम स्टिक है वो फंस जाती है। अब हम इसे फ्रिज में लगभग सात से आठ घंटे के लिए सेट करने रख देंगे। तो देखिए सात से आठ घंटे के बाद आइसक्रीम जो है वो अच्छी तरीके से सेट हो चुकी है, लेकिन ये अभी निकलेगी नहीं और बहुत ही इजीली। तो हमें एक ट्रिक का इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले हमें एक नाइफ या एक फोक की सहायता से जो ऊपर की एक्स्ट्रा चॉकलेट है उसे निकाल देना है।
और अब हम गैस को ऑन करेंगे। जी हाँ, डरिए मत, हम जो ट्रिक आपको बता रहे हैं उससे आपकी कुल्फ़ी, आपकी आइसक्रीम बहुत ही अच्छी तरीके से बाहर डिमोल्ड होगी। तो देखिए, हमें इस मोल्ड को एक से दो सेकंड के लिए इस तरीके से पूरी तरीके से घुमा लेना है और देखिए अभी कितनी आसानी से बाहर निकल आएगी। तो देखा, यकीन नहीं हो रहा ना, हर किसी की chocobar आइसक्रीम अच्छी तरीके से डिमोल्ड नहीं होती है, वो इस ट्रिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका मोल्ड प्लास्टिक का हो तो आप इसे गर्म पानी के अंदर रख लीजिए। तो देखिए हमारी orange chocobar ice cream ready हो चुकी है। एक हमने विदाउट चॉकलेट की बनाई है ताकि आपको हम अच्छे से दिखा सके। और ये जो आइसक्रीम है ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है, बहुत ज़्यादा स्मूथ, मुंह में घुल जाने वाली बनी है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।